नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है hindi टेकी के एक और नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किन किन तरीकों से आप अपने ब्लॉग से पैसा कमा सकते हैं। ऐसे आठ तरीके मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं जिनसे आप पैसा अपने ब्लॉग से कमा सकते हैं। लेकिन ये कब होगा? जब आपका ब्लॉग जो है बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा, बहुत अच्छा उस पर ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा। और ये कब होगा? जब आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे और आप पाएंगे अच्छी अच्छी टिप्स कि कैसे आप ट्रैफिक बढ़ाएं और जल्दी से आप ट्रैफिक बढ़ाएंगे अपने ब्लॉग पे, और फिर इन सारे तरीकों से आप पैसा कमाना शुरू कर देंगे। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो लाल बटन दबा के, और उसके बगल में जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसको भी दबा दीजिए, ताकि जितने भी वीडियो मैं अपलोड करूं आपको उनका जो नोटिफिकेशन है वो समय से मिल सके। तो चलिए अब बिना समय गंवाए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहला तरीका कैसे आप अपने ब्लॉग से पैसा कमा सकते हैं। ये वीडियो खासतौर पे उन लोगों के लिए है जो ये नहीं जानते कि ब्लॉग से कितना पैसा कमाया जा सकता है, क्या-क्या संभावनाएं हैं, क्योंकि ढेर सारे लोग अभी जो है ब्लॉग के बिजनेस से अनभिज्ञ हैं, पीछे हैं। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से उनको बताना चाहता हूं ताकि वो भी आएँ और शुरू कर सकें, जो भी नॉलेज है उनके पास वो उसे ऑनलाइन लेके आएँ और वो भी पैसा कमाना शुरू कर सकें। तो चलिए पहला तरीका, पहला तरीका है अपने ब्लॉग पे ऐड लगाना, और ख़ासतौर पे एडसेंस। जब आपका एडसेंस अप्रूव हो जाता है और अच्छा खासा ट्रैफिक आपके ब्लॉग पे आने लगता है तो काफ़ी अच्छी अर्निंग आप कर सकते हैं। इसके अलावा ढेर सारे एड नेटवर्क्स और हैं जिनसे, जिनके ऐड आप अपने ब्लॉग पे लगा सकते हैं और जिनसे अर्निंग अच्छी खासी आप कर सकते हैं। तो ये पहला तरीका हो गया कि अपने ब्लॉग पे किसी भी एड नेटवर्क के एड्स लगाइए और पैसा कमाइए। दूसरा तरीका, दूसरा तरीका होता है एफिलिएट लिंक्स। एफिलिएट लिंक्स होते हैं ढेर सारे प्रोडक्ट्स के। लाइक आप कोई भी पोस्ट लिख रहे हैं या कोई भी, लाइक मान लीजिए आपका कोई ब्यूटी ब्लॉग है जिसके बारे में आप लिखते हैं, ब्यूटी के बारे में लिखते हैं या कुछ भी इस तरह की मेकअप के बारे में लिखते हैं, तो उसमें आप उन प्रोडक्ट्स के लिंक दे सकते हैं, एफिलिएट लिंक्स। जैसे कि आप अमेज़ॉन पे जाके अपना एक एफिलिएट अकाउंट बना सकते हैं और उसके लिंक आप उस पर दे सकते हैं कि इनसे जाके आप खरीद लीजिए, ये ये प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ किए हैं। या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स का ऐसा हो सकता है, उसमें आप लिंक दे सकते हैं और जब भी कोई बंदा उन लिंक से उस वेबसाइट पे जाके कोई सामान खरीदेगा तो आपको एक कमीशन आपके अकाउंट में मिल जाएगा। तो ये हो गया दूसरा तरीका। तीसरा तरीका, तीसरा तरीका है गेस्ट पोस्ट। जब आपका ब्लॉग बहुत अच्छा चलने लगेगा, उसकी रैंक बहुत अच्छी हो जाएगी, तो आपके पास ढेर सारे प्रपोजल आने लगेंगे कि भाई हम आपके ब्लॉग पे गेस्ट पोस्ट करना चाहते हैं, या फिर आप खुद भी एक लिंक लगा सकते हैं साइड में कि गेस्ट पोस्ट, पोस्ट यहाँ से करें। अब जो भी जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आपकी साइट होगी, जैसे कि मान लीजिए एजुकेशन से रिलेटेड है या मान लीजिए कि प्रोडक्ट से रिलेटेड है, तो ढेर सारे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट वाले भी आपके पास आ सकते हैं, या विभिन्न वेबसाइट वाले लोग आपके पास आएंगे। जैसे एजुकेशन है तो एजुकेशन में कोई बड़ी कंपनी आपके पास आ सकती है, भैया हमारा ये एक टॉपिक है या हमारी इस साइट के बारे में एक आप लिख दो, या कोई नया ब्लॉगर हो सकता है वो आपसे कह सकता है कि मेरे बारे में लिख दो, और उसके एवज में आपको पैसा दे सकता है। वो पैसा कितना होगा ये आप खुद तय करेंगे, हज़ार हो सकता है, पंद्रह सौ हो सकता है एक पोस्ट के लिए, ये आप पे डिपेंड करता है और आपकी वेबसाइट की रैंक पे डिपेंड करता है। अगर बहुत अच्छी रैंक है अगर आपकी, तो हो सकता है एक एक पोस्ट का आप दस हज़ार भी ले सकते हैं, पाँच हज़ार भी ले सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। तो चलिए अब अगला देखते हैं, अगला क्या है, यानी कि फोर्थ। अब ये है एड स्पॉट सेलिंग। अब आपने कई सारी वेबसाइट्स पे देखा होगा कि साइड में लिखा होता है कि योर एड हियर, एक स्क्वायर में लिखा रहता है योर एड हियर. तो आप एक एड स्पॉट अपनी वेबसाइट पे बना सकते हैं जब, या ब्लॉग पे, जब आपकी वेबसाइट बहुत पॉपुलर हो जाए तो वो जो एड स्पॉट है आप वो अपने रेटों पे बेच सकते हैं, दस हज़ार पंद्रह हज़ार महीने, जो भी आ, आपको ठीक लगे उस हिसाब से आप बेच सकते हैं। लेकिन इसके लिए वेबसाइट पे ट्रैफिक बहुत अच्छा होना चाहिए। जैसे कि यदि आप जागरण डॉट कॉम जैसी वेबसाइट पे अगर एक दिन के लिए भी वो स्पॉट खरीदते हैं तो आपको दस पैसे प्रति इंप्रेशन शायद, तो अगर दिन में कितना होगा इंप्रेशन, एक लाख इंप्रेशन होगा या जो भी इंप्रेशन होगा उसके हिसाब से कैलकुलेट करके पैसा उनका बनता है। तो इसी तरह यदि आपका ब्लॉग भी बहुत पॉपुलर हो जाता है तो आप अपना एड स्पॉट सेल कर सकते हैं, कोई भी एड स्पॉट, या तो आप पोस्ट के ऊपर, पोस्ट के नीचे। अब एजुकेशनल वेबसाइट कैसा एड स्पॉट बेचती हैं, जैसे कि बुक को, कोई अच्छी बुक अगर लॉन्च हुई है तो उसको एड स्पॉट सेल कर देते हैं पब्लिशर के लिए, ऑनलाइन खरीदने के लिए, या कोचिंग सेंटर्स को, कोचिंग सेंटर वाले खरीद लेते हैं, या फिर जो ऑनलाइन क्विज़ होते हैं, ऑनलाइन क्विज़ वाली वेबसाइट जो होती हैं वो अपना बोलती हैं कि भैया हमारा एक एड स्पॉट यहाँ पे लगा लो, आपकी वेबसाइट बहुत अच्छी है। तो इस तरह के जो एड स्पॉट हैं आप उन्हें सेल कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं पांचवा। दोस्तों पांचवा जो है वो है ऐप प्रमोशन। ढेर सारे ऐप नए नए लॉन्च होते रहते हैं और यदि आपकी वेबसाइट, आपका ब्लॉग बहुत अच्छा चल रहा है तो आप ढेर सारे ऐप्स का प्रमोशन अपने वेबसाइट के थ्रू या ब्लॉग के थ्रू कर सकते हैं। उसमें ऐप के बारे में लिख सकते हैं और जो ऐप ओनर है, जिसने ऐप बनाया है, वो आपको उसके एवज में पैसे देते हैं, क्योंकि आपके पास अच्छा खासा पढ़ने वाले लोग हैं आपके खुद के टॉपिक के बारे में, जैसे कि आप मान लीजिए ब्यूटी के बारे में लिखते हैं, टेक्नोलॉजी के बारे में लिखते हैं या फिर एजुकेशन के बारे में लिखते हैं। तो यदि आपके पास पुश, पुश नोटिफिकेशन सब्सक्राइबर भी हैं, आपके पास ईमेल सब्सक्राइबर भी हैं, आपके पास फेसबुक पे फॉलोअर्स भी हैं, ट्विटर पे फॉलोअर्स भी हैं, तो जब आप उसी रिलेटेड टॉपिक के बारे में लिखते हैं या रिलेटेड ऐप के बारे में लिखते हैं तो बड़ी आसानी से वो ऐप प्रमोट हो जाता है, वो कंटेंट प्रमोट हो जाता है। तो वो जो ऐप को बनाने वाले लोग हैं वो आपसे संपर्क करते हैं या फिर डायरेक्ट आप उनसे जाके संपर्क कर सकते हैं कि भैया मैं आपका ऐप का प्रमोशन कर दूंगा, मुझे इतना पैसा चाहिए। तो इस तरीके से भी आप, एक तरीका ये भी है, इससे भी आप पैसा कमा सकते हैं। चलिए ये हो गया पांचवा तरीका। अब देखते हैं छठा तरीका।
यूट्यूब वीडियो प्रमोशन। जी हाँ, यदि आपका ब्लॉग बहुत अच्छा चलता है तो सेम टॉपिक वाले वीडियो जो बनाने वाले लोग हैं, सेम वीडियो सेम टॉपिक पे वीडियो क्रिएटर्स जो हैं वो आपको संपर्क कर सकते हैं, या आप अपना एक टैब लगा सकते हैं वेबसाइट के ऊपर कि भैया अपना यूट्यूब वीडियो प्रमोट हमसे करवाइए, और उसकी एवज में आप कुछ भी पैसा ले सकते हैं, पाँच सौ, छः सौ, हज़ार के तकरीबन आप ले सकते हैं। मतलब इसी हिसाब से आप ले सकते हैं और उनका वीडियो जो है अपनी वेबसाइट पे फीचर कर सकते हैं, उस वीडियो के बारे में लिख सकते हैं, उनके चैनल के बारे में लिख सकते हैं। तो इस तरह से उसके वीडियो को भी व्यूज़ मिलेगा और आपके भी जो ब्लॉग है उस पर भी अगर हाँ वीडियो की क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, इसके बारे में भी ध्यान रखिएगा, और आपके जो ब्लॉग है उस पर भी ट्रैफिक बढ़ेगा। यदि वीडियो अच्छा है, वीडियो की क्वालिटी अच्छी है, वीडियो के बारे में आपने अच्छे से लिखा है, तो ऑब्वियसली आपके जो रीडर्स हैं उसको पसंद करेंगे। अगला तरीका देखते हैं, यानी सातवां तरीका। अब देखिए, यदि आपकी एक टेक्नोलॉजी वेबसाइट है, हेल्थ वेबसाइट है, एजुकेशन वेबसाइट है, या तो ब्यूटी प्रोडक्ट्स की वेबसाइट है, आई मीन ब्यूटी रिलेटेड आप लिखते हैं, तो आप एक ई बुक बना सकते हैं जिसमें ढेर सारी टिप्स एंड ट्रिक्स काफ़ी कुछ दे सकते हैं। तकरीबन 50 पेज, 40 पेज, 30 पेज, 20 पेज, जो भी आप चाहें एक पीडीएफ में क्रिएट कर सकते हैं और उसको आप सेल के लिए लगा सकते हैं। इंस्टामोजो जैसे ढेर सारे प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जिन पे सिर्फ आप पीडीएफ अपलोड कीजिए और उन्हें सेल पे लगा दीजिए। अब उसका जो लिंक है आप अपने ब्लॉग पे दे सकते हैं, लोग जाएंगे, क्लिक करेंगे बाय दिस बुक, और जाके सस्ता से सस्ता रेट आप रख सकते हैं, 10, 15, 20 रुपया रख सकते हैं। अगर आपका जो बेस है, सब्सक्राइबर बेस है बहुत बड़ा है, लाइक 1 लाख 2 लाख आपके सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, या ट्रैफिक बहुत अच्छा आता है, दिन में 10,000 लोग आते हैं, तो ज़रूर कुछ ना कुछ लोग डेली उसको जाके खरीदेंगे, तो जिससे कि आपको एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा। लाइक अगर 20 रुपये में भी आप बेचते हैं तो भी काफ़ी अच्छा रेवेन्यू आपके पास जनरेट हो सकता है मंथ एंड पे। तो ये हो गया सातवां तरीका। अब देखते हैं आठवां तरीका कौन सा है। दोस्तों आठवां तरीका है कोर्स क्रिएशन, यानी कि आप कोई भी एक कोर्स क्रिएट करिए और उसमें एनरोल करने को कहिए लोगों को अपने ब्लॉग पे ही, और उसके लिए उनसे चार्ज लीजिए। लाइक अगर आप वर्डप्रेस यूज़ करते हैं तो वर्डप्रेस ये फंक्शन देता है आपको कि आप उसमें एक पासवर्ड प्रोटेक्टेड पोस्ट क्रिएट कर सकें, तो वो जो पासवर्ड होगा वो सिर्फ उनके पास होगा जो कि पेड यूजर्स होंगे। तो आप ये कर सकते हैं कि भैया आप सब्सक्राइब कर लो जाके, या तो पेटीएम से इतना पे कर दो, या तो फिर जाके इंस्टामोजो से इतना पे कर दो और ईमेल कर दो, और आप उनका एक यूज़र अकाउंट बना सकते हैं जिनसे कि अब वो जो कोर्स होगा वो सिर्फ वही यूज़र देख पाएंगे जो कि जिनके पास पासवर्ड होगा। तो ये एक आठवां तरीका हो गया जिससे कि आप पैसा कमा सकते हैं। तो ऐसे ढेर सारे और तरीके हैं जो मैंने 8 तरीके बताए, ये बेस्ट तरीके हैं किसी भी ब्लॉग से पैसा कमाने के लिए। लेकिन उससे पहले आपके ब्लॉग पे ज़बरदस्त ट्रैफिक होना चाहिए।
और आपके जो ब्लॉग की रैंक है वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो आगे आने वाले जितने वीडियो हैं इस चैनल पे, hindi टेकी पे, इसी बारे में आने वाले हैं कि कैसे आप कंटेंट चुनें, कहाँ से आप टॉपिक उठाएं, कैसे ऐप बनाएं, कैसे वेबसाइट को प्रमोट करें, कैसे बेहतरीन बैकलिंक्स बनाएं, सारा कुछ, बहुत कुछ इस चैनल पे आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जो रेड वाला बटन है उसको दबा दीजिएगा, उसके बगल में जो बेल आइकन आपको दिखाई दे रहा है दबाने के बाद उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जितने भी वीडियो इस चैनल पे आएँ उनका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आगे भी बहुत बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, लेके आऊंगा। फिलहाल यदि कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।